दोस्तों, आज हम एक और famous Indian writer Mulk Raj Anand की बात करेंगे। Mulk Raj Anand का जन्म 12 दिसंबर 1905 को पेशावर में हुआ था। अब लेकिन ये पेशावर पार्टीशन के बाद जो है पाकिस्तान में पहुंच गया। इनकी मृत्यु निमोनिया नामक बीमारी से हो गई थी। कब हुई थी? 28 सितंबर 2004 को पुणे, महाराष्ट्र में। अब ये वाला क्वेश्चन हमारा pgt के एग्जाम में पूछा जा चुका है कि इनकी मृत्यु कौन सी बीमारी से हुई, तो निमोनिया से। कब हुई? 28 सितंबर 2004 को। कहाँ हुई? पुणे, पुणे महाराष्ट्र में। क्लियर है डियर। नेक्स्ट, इनके पिता का नाम क्या था? लालचंद। इनके पिता का नाम क्या था? लालचंद। ये लालचंद क्या थे? तो एक कॉपर स्मिथ थे। एंड बिट ये हमने यहाँ पर स्पेस नहीं दे पाया बाई मिस्टेक, इसके लिए सॉरी। आल्सो वर्कड, ये क्या लिखा है? Also worked as a regimental head clerk in the British Indian Army. उस समय जो है इनके पिता, जब हमारे देश में ब्रिटिश शासन चल रहा था तो उस समय इनके पिता जो है ब्रिटिश इंडियन आर्मी में क्या थे? एक हेड क्लर्क के पद पर तैनात थे। इनकी माता का नाम ईश्वर कौर था। क्या नाम था? ईश्वर कौर। इसके बाद इनकी शिक्षा कैम्ब्रिज, ओके, इनकी शिक्षा जो हुई थी वो यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज या university college of London, Khalsa college Amritsar. अगर मैं बात करूं डियर तो ये हम कह सकते हैं कि इनके जो अल्मा, अल्मा मैटर था जहां से इन्होंने शिक्षा ग्रहण की, तो in 1921 Mulk Raj Anand joined Khalsa inter college या खालसा कॉलेज अमृतसर। 1921 में Mulk Raj Anand ने खालसा कॉलेज अमृतसर में ज्वाइन किया। ये चीज ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। इसके बाद इन्होंने बीए डिग्री ऑनर्स में ली और वो कब ली थी? 1924 में। अर्थात हम कह सकते हैं in 1924 he obtained his BA degree honour. Okay, कहाँ से ली थी? फ्रॉम पंजाब यूनिवर्सिटी। तो ये भी, ये बात भी आप अपने दिमाग में बिठाए रखिएगा। तो हमने क्या-क्या बताया कि इन्होंने खालसा कॉलेज कब ज्वाइन किया था, डेट ध्यान रखिएगा 1921, और इन्होंने बीए डिग्री ऑनर्स जो है पंजाब यूनिवर्सिटी से इन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया, कब किया? 1924 में। और इसके बाद ये कहाँ चले गए? कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लंदन चले गए, जहाँ से उन्होंने हायर एजुकेशन यानी कि हायर शिक्षा को ग्रहण किया।
आगे चल करके हम इसके बारे में डिटेल करेंगे। इनकी शादी स्पाउस जो थी कैथलीन वैन गेल्डर, यानी कि 1938 में कैथलीन नामक महिला से इनकी शादी हो जाती है। ओके, और इसके बाद जो है दूसरी शादी, ये शादी जो पहली शादी होती है वो बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं टिक पाती और 1948 ईस्वी में ये एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। ठीक है, कैथलीन बेन। और इसके बाद फिर दोबारा ये शादी करते हैं किससे, श्रेन वजीफदार से। किससे करते हैं, शिरीन वजीफदार से 1950 में शादी करते हैं। और जो शिरीन वजीफदार होती हैं ये एक पारसी क्लासिकल डांसर होती हैं बॉम्बे की, और इनसे जो शादी की जाती है वो 1950 में की जाती है। इनका ऑक्यूपेशन क्या था, अर्थात ये किस किस पर किस तरीके के राइटर थे, तो नॉवलिस्ट, इन्होंने बहुत सारे नॉवेल भी लिखे, शॉर्ट स्टोरीज राइटर थे, और शॉर्ट स्टोरीज तो इनकी बहुत फेमस फेमस शॉर्ट स्टोरीज हैं, ओके, जो कि यूपी बोर्ड के सिलेबस में भी कई सारी रखी गई हैं, जैसे the lost child भी रखी गई है फर्स्ट ईयर के सिलेबस में, बीए के भी सिलेबस में काफ़ी आपको देखने को मिलेगा। एंड क्रिएटिक अवार्ड्स इनको कौन-कौन से नोटेबल अवार्ड कौन-कौन से दिए गए, अगर हम बात करें उन्नीस सौ बावन में इनको okay international peace prize, dear यहाँ पर ठीक कर लीजिएगा, इंटरनेशनल, सॉरी ठीक ही है, वो यम लग रहा है दूर से लेकिन ये नहीं है, ठीक है, इंटरनेशनल पीस प्राइज। और उन्नीस सौ सड़सठ में Padma Bhushan अवार्ड से इनको नवाजा गया। और इसके बाद morning face के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड 1971 में दिया गया। तो आपको बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गया होगा इनके नोटेबल अवार्ड के बारे में। इसके बाद इनके कुछ बहुत ही प्रशंसनीय, बहुत ही लाजवाब वर्क भी थे, जिनमें एक untouchable, coolie और morning face, ये तीनों लाजवाब वर्क हैं जिनसे हमारे जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है pgt का या kvs, nvs कुछ भी हो, वहाँ पर इससे संबंधित क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। एक बात दोस्तों हमेशा याद रखिएगा कि इस बार जो kvs की वैकेंसी आने वाली है, ओके, उसमें हमको जी जान लगा देना है, हर हाल में उसको क्लियर कर ही लेना है, इसलिए अभी से डट जाइएगा और प्रिपरेशन करते रहिएगा। एक एक राइटर को पकड़िए और एक एक राइटर को तब तक पढ़िए, तब तक उसको स्टडी करिए जब तक आप उस पर बेस्ड जितने भी क्वेश्चन बन सके उनको सॉल्व कर ले जाओ। तो डियर स्टूडेंट्स, कामना करते हैं साथ ही साथ आप लोग मेहनत करते रहिएगा, मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, आप भी मेहनत करिए, ओके, जितना भी हो सकता है। तो एक बार क्विक रिवीजन यहाँ से करते हैं हम, ये पूरा का पूरा हमने ऊपर बताया, देखते हैं कितना आप याद रख पाते हो, थोड़ा सा क्विक रिवीजन हो जाए। जन्म इनका कहाँ हुआ?
12 दिसंबर 1905 को पेशावर में हुआ। अब कहाँ, ओके नाउ ये अब कहाँ है? पाकिस्तान में है। इनकी मृत्यु कब हुई? 28 सितंबर को 2004 को, अट्ठानवे वर्ष की उम्र में ये पुणे महाराष्ट्र इंडिया में क्या हो गई, इनकी मृत्यु हो गई। ये एक क्या है, राइटर हैं बहुत अच्छे। इसके बाद में अल्मा मैटर इनका क्या था, यानी कि इन्होंने कहाँ से शिक्षा ग्रहण की, तो Cambridge University, okay, college London, Khalsa college Amritsar. मेरा क्वेश्चन सिर्फ इतना है, खालसा कॉलेज को कब ज्वाइन किया था? 1921 में। और बीए ऑनर्स की डिग्री जो है पंजाब यूनिवर्सिटी से कब ली? 1924 में, ध्यान रखिएगा। और 1924 के बाद ही हायर एजुकेशन के लिए लंदन चले गए, जहां इन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से जो है हायर एजुकेशन ग्रहण किया। ये कब, कौन सी सेंचुरी के पोइट हैं? तो ट्वेंटीथ सेंचुरी के। Notable work Coolie, Untouchable, morning face. Morning face के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी पुरस्कार किया गया था, ध्यान रखिएगा 1971 में। ये सब चीज़ें बहुत अच्छे से याद रखिए। साहित्य अकादमी अवार्ड 1971 में दिया गया, किसके लिए? morning face के लिए। Padma Bhushan इनको कब मिला? 1968 में मिला। इंटरनेशनल पीस प्राइज इनको कब मिला? उन्नीस सौ तिरपन में मिला। स्पाउसेस यानी कि इनकी शादी किससे हुई? ओके, मैरिज किससे हुई थी? तो दो लोगों से इन्होंने शादी की थी 1938 में, किससे? कैथलीन गैल्डर से, और इसके बाद श्रीन वजीफदार से इन्होंने शादी की थी। श्रीन वजीफदार ये कौन थी? तो ध्यान रखिएगा ये मुंबई की एक डांसर थी, क्लासिकल डांसर थी, जिनसे 1950 में इन्होंने शादी कर ली, लेकिन कैथलीन से 1938 में। तो सारी चीज़ें एकदम फिंगर ऑन टिप्स होना चाहिए, बेहतरीन तरीके से आपको आपके उंगलियों पर हर चीज़ क्लियर होना चाहिए, तभी आप पेपर को बहुत अच्छा कर पाओगे। इतना ख्याल रखिएगा, क्योंकि बिना मेहनत के कुछ भी मिलने वाला नहीं है। कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आपको कुछ भी। एक बार हम क्विक सर्वे करेंगे ऑफ his life, उनके जीवन के बारे में थोड़ा सा क्विक सर्वे देखो क्या है। Anand was born in a Hindu Kshatriya family. Anand का जन्म जो है वो हिंदू क्षत्रिय फैमिली में हुआ था। तो हम कह सकते हैं कि मैं English नहीं पढ़ूंगा, मैं सीधे-सीधे आपको इसका हिंदी ट्रांसलेट करके बोलता जाऊंगा। अगर मैं पहले English पढ़ूंगा फिर इसका हिंदी ट्रांसलेट करूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ओके, तो मैं सीधे-सीधे इसका हिंदी ट्रांसलेशन आपको बेहतरीन तरीके से बताता जा रहा हूँ, ठीक है गाइस। और English आप स्क्रीन पर देखते जाइएगा, आवाज़ को कानों से सुनिए और English को स्क्रीन पर देखिएगा। चलो देखते हैं। तो Mulk Raj Anand का जन्म एक हिंदू क्षत्रिय परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम ओके लालचंद्र एक कॉपर स्मिथ का काम करते थे तथा ब्रिटिश भारतीय सेना में मुख्य लिपिक के पद पर तैनात थे। ध्यान रखिएगा, फिर रिपीट कर देता हूं, Mulk Raj Anand का जन्म एक हिंदू क्षत्रिय परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम लालचंद कॉपर स्मिथ का काम करते थे तथा ब्रिटिश भारतीय सेना में मुख्य लिपिक के पद पर तैनात थे। उन्होंने अपनी ये हमारा, मैंने क्या बताया, ये pgt 2013 के क्वेश्चन ये देखिए आपका पूछा जा चुका है, तो विशेष ख्याल रखिएगा। हमने क्या बताया, कहीं से भी कुछ भी हमारा पॉइंट पूछा जा सकता है। दूसरा पॉइंट, इनके क्विक रिवीजन के बारे में हम लगभग 23 से 24 पॉइंट आपको रिवीजन करवाएंगे और फिर मुझे ऐसी उम्मीद है कि कुछ भी आपका Mulk Raj Anand से पूछा जाए आपका एग्जाम जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, यानी कि एग्जाम का पेपर यहाँ से फंसेगा ही फंसेगा ही मान लो। इसके बाद क्या हुआ, he went to Khalsa college. हमने बताया खालसा कॉलेज में ये कब गए, 1921 में, ध्यान रखिएगा। इसके बाद ओके, इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा खालसा कॉलेज अमृतसर में पढ़ाई की और इसके बाद पंजाब 1924 में जो है ये पंजाब यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली। तो हम कह सकते हैं कि इसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से 1924 में स्नातक की डिग्री हासिल की। फिर से रिपीट करते हैं तो देखो यहाँ पे क्या, he went to Khalsa college Amritsar and then to the University of Punjab from where he graduated in 1924. While at the college, he became involved in the non-cooperational movement in 1921 and was imprisoned for a short while. अर्थात उसी समय इनको क्या हुआ कि कॉलेज में पढ़ते समय ही 1924 में असहयोग आंदोलन में ये कुछ, अ, ऐसी एक्टिविटी में शामिल हुए और कुछ समय के लिए इनको जेल भी भेजा गया, अर्थात कुछ समय के लिए ये जेल में भी रहे। तो नेक्स्ट इसके बाद क्या हुआ कि एट खालसा कॉलेज में ही fell in love with a Muslim girl Yasmin who was unfortunately already married. यानी कि हम कह सकते हैं कि कॉलेज के दौरान ही, कॉलेज में पढ़ते समय ही ओके Anand को एक मुस्लिम लड़की यास्मीन से प्यार हो जाता है, जो दुर्भाग्यवश पहले से ही विवाहित होती है, मैरिज होती है, और he wanted to elope with her to Kashmir. लेकिन Anand इस लड़की के साथ कश्मीर भागना चाहते थे, लेकिन इस योजना के बारे में यास्मीन के पित-, पति को पता चल जाता है और यास्मीन का पति यानी कि उसका पति उसको उसी दिन मार देता है जिस दिन उनको भागना होता है। और ये न्यूज़ Anand को जो है पूरी तरीके से, अर्थात मैं कह सकता हूँ इस घटना से Anand पूरी तरीके से टूट गए, सदमे में आ गए, बिखर गए। एकदम शॉकिंग न्यूज़ लगी किसको, Mulk Raj Anand के लिए। तो एक बार फिर रिपीट कर देते हैं कि कॉलेज के दौरान आन-, Mulk Raj Anand को एक मुस्लिम लड़की यास्मीन से प्यार हो जाता है। तो वो मुस्लिम लड़की कौन थी? यास्मीन। ध्यान रखिएगा, जो दुर्भाग्यवश पहले से ही विवाहित होती है। Anand इस लड़की के साथ कश्मीर भागना चाहते थे, लेकिन इस योजना के बारे में यास्मीन के पति को पता चल जाता है और उसका पति उसको उसी दिन मार देता है जिस दिन उनको भागना होता है। और इस घटना से Anand पूरी तरह टूट जाते हैं, सदमे में आ जाते हैं, अर्थात यह उनके लिए पूरी तरीके से एक शॉकिंग न्यूज बन जाती है। फिर क्या होता है, यानी कि he was also okay angered by the suicide of a relative who had been ostracized for sharing food with a Muslim. These events inspired him to vent his frustration through words. अर्थात हुआ क्या इस पॉइंट में कि इस घटना से Anand पूरी तरीके से टूट तो गए थे उसकी न्यूज, शॉकिंग न्यूज को सुन करके। फिर थोड़े दिन बाद क्या हुआ कि Anand को उस पड़ोसी की हत्या से भी बहुत दुख हुआ, बहुत सदमा लगा, जिसमें एक मुस्लिम के साथ खाना खाने पर, खाना शेयर करने पर समाज से बहिष्कार कर दिया गया था, समाज से उसको निकाल दिया गया था। तो गाइज ये उस समय की इतनी, तभी तो इनके दिमाग में untouchable जैसी जो है वर्क घूमता है, untouchable जैसा वर्क लिखते हैं जिसमें बाखा, सोहिनी, ये कुछ कालीनाथ, ये सब बहुत फेमस कैरेक्टर होते हैं। और उस पर भी मैं एक पूरा वीडियो बनाऊंगा untouchable के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके pgt एग्जाम में पूछा ही जाता है। Coolie है, untouchable है, morning face है, इनसे इन तीनों पर मैं पूरा सेपरेट वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। ओके, बस तैयारी करते रहिएगा मस्ती के साथ। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इन घटनाओं ने Anand को इस बात के लिए प्रेरित किया कि वह अपना दुख दर्द शब्दों के माध्यम से बाहर निकाल सकें। अर्थात इस दुख को जो उसके अंदर Mulk Raj Anand के अंदर उस समय की छुआछूत को लेकर के, उस समय की घटनाओं को लेकर के जो अंदर द्वंद्व चल रहा था, जो एक आंतरिक द्वंद्व चल रहा था, उन्होंने क्या करा, अपने इस आंतरिक द्वंद्व को शब्दों का रूप दिया, अर्थात untouchable जैसे वर्क को लिख डाला फिर उन्होंने। फिर आगे हम बात करते हैं इसी तरीके से, और फिर thereafter he went to the University College London on a scholarship. इसके बाद Mulk Raj Anand छात्रवृत्ति पर यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन चले जाते हैं। और 1929 में, डेट याद रखिएगा, सन याद रखिएगा गाइस, कि 1929 में प्रोफेसर देवास हिक्स के गाइडेंस में Anand पीएचडी की डिग्री हासिल करते हैं। किसमें? फिलॉसफी में। ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा। फिर रिपीट कर देता हूँ, ओके, ये कि he His PhD degree in 1929 under the professor G Devas Hicks. Okay, उनके और फिर क्या होता है, कहानी आगे बढ़ती है। तो एक बार रिपीट कर देते हैं जरा हम कि उन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में प्रोफेसर देवास हिक्स के गाइडेंस में आनंद को फिलॉसफी में जो है पीएचडी की डिग्री हासिल करते हैं। तो ये बात, ये पॉइंट भूलने वाला, एक भी पॉइंट आपको भूलने वाला नहीं है। मैं इसीलिए एकदम अपनी लैंग्वेज, अपनी मातृभाषा में इसको कन्वर्ट करके बता रहा हूँ, मातृभाषा में इसको क्लियर करके। पहले चीज़ों को अपनी भाषा में समझ लीजिएगा, इसके बाद आप English में भी बेहतरीन तरीके से चीज़ों को समझ जाएंगे। गाइस नेक्स्ट अगर हम बात करें अगले पॉइंट की, तो क्या हुआ, his writing career okay began in England where he used to publish short reviews in T S Eliot's magazine Criterion. बस ये भी पॉइंट याद रखने वाला है कि Mulk Raj Anand का लिटरेरी कैरियर, साहित्यिक कैरियर इंग्लैंड में ही शुरुआत हो जाता है, इंग्लैंड में ही शुरू होता है, और जहां यह टी एस एलियट की पत्रिका क्राइटेरियन में शॉर्ट रिव्यूज यानी कि छोटे-छोटे लघु विचार जो हैं वो छपवाते रहते हैं, अपने विचारों को पत्रिका के माध्यम से लोगों तक पहुंचाते रहते हैं। ओके, तो कौन सी टी एस एलियट की मैगजीन का क्या नाम था, क्राइटेरियन नाम था, और उसी में ये क्या करते थे, अपने विचारों को छपवाते थे। कौन? Mulk Raj Anand. During the 1930 to 1940, he was very active in politics and spoke regularly at the meetings of India League, which was founded by Krishna, Krishna Menon. अर्थात 1980 तथा 1940 के बीच Mulk Raj Anand पॉलिटिक्स में एक्टिव रहते हैं और इंडिया लीग की सभाओं में नियमित भाग लेते रहते हैं, जिसकी स्थापना कृष्णा मेनन के द्वारा की गई थी। फिर रिपीट करता हूं, 1930 से ले, से लेकर के 1940 के बीच में Mulk Raj Anand किस चीज में एक्टिव रहते थे, पॉलिटिक्स में, और इंडिया लीग की सभाओं में भी वो हमेशा रेगुलरली तरीके से पार्टिसिपेट करते थे तथा और जो इंडिया लीग थी उसकी स्थापना कृष्ण मेनन के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? कृष्णा मेनन के द्वारा। बस इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट हमारा है कि इस अवधि, over this period he became acquainted with the likes of intellectuals such as Bertrand Russell, Michael Foot and authors like Henry Miller and George Orwell. He was deeply influenced by M K Gandhi. अर्थात हम कह सकते हैं कि इस अवधि के दौरान Mulk Raj Anand Bertrand Russell और माइकल फुट जैसे विद्वानों तथा हेनरी मिलर और जॉर्ज ऑरवेल जैसे लेखकों से परिचित होते हैं। जैसे जिस फील्ड में भी हम लोग काम करने लगते हैं उस फील्ड के लोगों से, उस फील्ड में महारत किए हुए लोगों से मुलाकात हो ही जाती है। जैसे मैं English का टीचर हूँ, ओके, तो English वाले टीचरों से मुलाकात होती ही रहती है। तो सेम टू सेम उसी तरीके से इस अवधि के दौरान जो Mulk Raj Anand थे हमारे, उनका भी बर्ट्रेंड रसेल, माइकल फुट जैसे विद्वानों से तथा हेनरी मिलर और जॉर्ज ऑरवेल जैसे लेखकों से परिचय होता है, इनका दोस्ती बढ़ती है। और सबसे खास पॉइंट कि Mulk Raj Anand के जीवन पर महात्मा गांधी का बहुत गहरा असर पड़ा, बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। That means Mulk Raj Anand Mahatma Gandhi ji के विचारों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। इसके बाद उन नेक्स्ट पॉइंट में हम बात करेंगे कि Anand came to India in 1932। 1932 में Mulk Raj Anand भारत आते हैं। Stayed in Sabarmati Ashram with the Mahatma Gandhi for 3 months. There he revise the manuscripts. Manuscript क्या होती है? पांडुलिपि कहते हैं, हस्तलिखित पांडुलिपि, हाथ से लिखे हुए डॉक्यूमेंट्स को हम मनुस्क्रिप्ट कहते हैं। ऑफ द नॉवेल untouchable, जिसकी हम बात कर रहे थे, बहुत ही प्रसिद्ध, यानी कि इन untouchable लिखने के बाद इनको प्रसिद्धि मिलना शुरू हो गई। अर्थात ये Raja Rao, ओके, और इंडियन जितने भी इंडियन राइटर थे उनके बीच में इनकी अच्छी खासी जो है पहचान बन गई थी। अगर हम बात करें तो आश्रम, There he revised the manuscript of the novel Untouchable that was later published by the British firm Wizard, okay, on 1st May 1935। अर्थात वो क्या कहते हैं, तो इन चीजों को जरा एक बार बड़े ध्यानपूर्वक समझिएगा, मैं सबको एकदम क्लियर कर देता हूं कि ये सब चीजें क्या हैं। जरा समझिए कि जो Mulk Raj Anand थे, Mulk Raj Anand का 1932 में भारत लौटे तथा 3 महीने के लिए ये साबरमती में गांधी जी के साथ रहते हैं। कहाँ? गांधी जी के साथ ही। तो कब ये भारत आए? 1932 में, और 3 महीने के लिए कहाँ? गा-, साबरमती आश्रम में गांधी जी के ही साथ रहते। यहीं पर Mulk Raj Anand अपनी बहुत प्रसिद्ध, जिससे उनको पहचान मिली, एक नॉवेल लिखते हैं untouchable की हस्तलिपि लिपि को, अब हस्त, untouchable की मनुस्क्रिप्ट को रिवाइज करते हैं, जो आगे चलकर ब्रिटिश संस्था विजर्ट के द्वारा 1 मई 1935 को पब्लिश करवा दी जाती है। कब? 1 मई 1935 को पब्लिश करवा दी जाती है। किसके द्वारा? वो संस्था कौन सी थी? ब्रिटिश फर्म विजर्ट। इस संस्था का नाम याद रखिएगा, ये वाली, क्लियर है। इसके, इसमें इनकी पहली जो है जो Untouchable होता है नॉवेल, वो सबसे पहला नॉवेल जो है वो ब्रिटिश संस्था होती है एक फिरमीन संस्था, संस्था ओके, बेजर्ट में 1 मई 1935 को छपती है। Clear dear? नेक्स्ट अगला हम बात करेंगे पॉइंट नंबर 9 की। अब 1935 में क्या हुआ, धीरे धीरे हम बढ़ते चले जाते हैं। In 1935 he played an important role in the founding of the Progressive Writer Association in London along with the writers Sajjad Zaheer and Ahmad Ali. अर्थात 1935 में Mulk Raj Anand London Progressive Writer Association, कहाँ, फिर रिपीट कर रहा हूं शब्दों को, लंदन प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिसमें सज्जाद जहीर तथा Ahmad Ali जैसे लेखक उपस्थित होते हैं। कैसे महान महान लेखक सज्जाद जहीर तथा Ahmad Ali जैसे लेखक उपस्थित होते हैं। Anand का हृदय स्पर्शी उपन्यास Two Leaves and Bud 1937 में आता है। तो इनका एक बहुत ही फेमस उपन्यास और भी इसके बाद था Two Leaves and Bud 1937 में पब्लिश होता है। कब? The same year he joined the International Brigade in the Spanish Civil War. और नोट पॉइंट है डियर, ये याद रखने वाली बात है कि इसी वर्ष Mulk Raj Anand ने International Brigade, Brigade in the Spanish Civil War से जुड़ते हैं, ज्वाइन करते हैं। ठीक है, लंदन में इनकी मुलाकात अब किससे होगी, यानी कि अब इनकी अगला बात करें, ही मेट एक्ट्रेस कैथलीन बैन, और यहाँ से इनकी लव स्टोरी शुरू होती है दोस्तों, यहाँ से इनकी कहानी शुरू होती है। ओके, इनके जीवन की एक नई पारी खेलना शुरू करते हैं कैथलीन बैन गैल्डर के साथ in London, and couple married in 1938। और ये दोनों लोग 1938 में शादी भी कर लेते हैं। अर्थात मैं कह सकता हूँ कि जो नई पारी की शुरुआत तो बहुत अच्छी होती है, लेकिन एंड उतना खूबसूरत नहीं होता। लंदन में इनकी मुलाकात एक एक्ट्रेस होती हैं, ये, ये एक हीरोइन होती हैं कैथलीन बैन गेल्डर, ओके, से होती है। और 1938 में ये दोनों लोग आपस में आप विवाह कर लेते हैं। इस विवाह से ओके देयर यूनियन प्रोड्यूस्ड, ओके दोनों के मेल से प्रोड्यूस उत्पन्न होती है अ डॉटर, एक पुत्री का जन्म देते हैं। इन दोनों के मिलन से एक पुत्री उत्पन्न होती है। और the marriage however are revealed and the couple divorce in 1948। जो कि बात मैं पहले भी बता चुका हूं कि इस विवाह से लंदन में इनकी मुलाकात एक, अ, कैथलीन, एक हीरोइन थी कैथलीन बेन गैल्डर से हुई। ओके, 1938 में दोनों लोगों ने शादी भी की। इसके बाद विवाह के बाद दोनों के मिलन से एक पुत्री पैदा होती है, लेकिन 1948 में ही मैंने क्या कहा, ये खूबसूरत पारी का अंत हो जाता है, इनका तलाक हो जाता है। और उन्नीस सौ उनतालीस में लंदन कंट्री काउंसिल आगे इन 1939 में ही began lecturing in literature and philosophy at the London, London County Council Adult Educational School and the Workers Educational Association where he taught till 1942। बस यही कहानी को समझ लीजिएगा। क्या हुआ कि उन्नीस सौ उनतालीस में लंदन काउंटी काउंसिल में साहित्य तथा दर्शन पर लेक्चर देने लगते हैं और 1942 तक यहाँ पर पढ़ाते हैं। तो Mulk Raj Anand कब तक यहाँ तक पढ़ाते हैं? 1942 तक। बस ये चीज़ ख्याल रखिए। इसके बाद क्या होता है, उन्नीस सौ उनतालीस में ही wrote the Blaze. The Blaze which was the first part of the trilogy. उनकी एक ट्रायोलॉजी थी जिसका पहला भाग था कौन सी, the Blaze, that would include the novel Across the Black Water 1940 में। एंड इसके दूसरा इनका क्या था, अक्रॉस द ब्लैक वाटर, जो कि 1940 में पब्लिश हुआ। और इसके बाद तीसरा ट्रायोलॉजी का तीसरा पार्ट जो था वो था इनका the sword and the sickle 1942 में। The trilogy was about the rebellious adolescent and his experiences in the world war second. बड़े ध्यान से सुनिएगा इस कहानी को, इस पॉइंट को, 13 नंबर पॉइंट को, इसको बेहतरीन तरीके से मैं क्लियर करूंगा, एकदम समझ आने वाला है। जो दी ब्लेज इन्होंने लिखा था, दी ब्लेज Mulk Raj Anand की एक ट्रायोलॉजी है। ट्रायोलॉजी का फर्स्ट पार्ट, इन्होंने एक ट्रायोलॉजी लिखी। ट्रायोलॉजी का फर्स्ट पार्ट कौन सा, दी ब्लेज। ट्रायोलॉजी का फर्स्ट पार्ट, तीन पार्ट इनके बताएंगे। ट्रायोलॉजी को क्या तीन पार्ट होंगे उसमें, तो इसका फर्स्ट पार्ट दी ब्लेज था, second part Across the Black Water 1940 में पब्लिश हुआ और third part the sword and the sickle 1942 में पब्लिश हुआ। इसके बाद अर्थात इनको याद करने के लिए भी आप ऐसे याद कर सकते हो कि फर्स्ट लेटर सबका ले लो, इसके बाद उनका लास्ट डिजिट, कुछ भी किसी तरीके, बट इस पॉइंट को आपको याद जरूर रखना है। इनकी ट्रायोलॉजी में सबसे पहला दी ब्लेज उन्नीस सौ उनतालीस में आया, अक्रॉस यानी कि इसके बाद 1940 में, और सॉर्ड वाला 1942 में, अक्रॉस द ब्लैक वाटर 1940, the sword and the sickle 1942। ये था इनकी कहानी। इसके बाद 14 नंबर पॉइंट में थ्रू आउट द 1930, यानी कि ये 1930 से लेकर के 1940 के बीच की Mulk Raj का Anand की कहानी थी। इसके बाद ही derived his time between London and India. At both places he was involved in politics. He was associated with the British Labour Party as well as the Indian National Congress. By mistake.
कांग्रेस। ठीक है डियर, नेक्स्ट अर्थात हम बात करेंगे, जरा समझिएगा कि 1930, समझिए यहां से 1930, और ये जो ऊपर की ट्रायोलॉजी की जिसकी बात कर रहे थे, ये ट्रायोलॉजी अच्छा किस पर आधारित थी, लास्ट लाइन को मैं एक्सप्लेन करना भूल गया था कि Anand की ये ट्रायोलॉजी एक विद्रोही किशोर, किसके बारे में, अबाउट आ रिवेलियस विद्रोही अडल्सेंट किशोर के बारे, अडल्सेंट क्या होता है, किशोर, विद्रोही किशोर के बारे में, and his experiences in the world war second, अर्थात और उनके अनुभव यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध में उनके अनुभव के बारे में है ट्रायोलॉजी, ध्यान रखना। इसके बाद अब समझिएगा इस पॉइंट को, यानी कि 1930 तथा 1940 के बीच का समय लंदन और इंडिया के बीच बांट कर दिखाते हैं कि कुछ समय ये लंदन में भी थे, इंडिया में भी थे, तो दोनों के बीच बांट करके मैं दोनों स्थानों को दिखाऊंगा और दोनों ही स्थानों पर Mulk Raj Anand राजनीति से जुड़, जुड़े रहते हैं, पॉलिटिक्स से जुड़े रहते हैं। इंग्लैंड में ये पॉलिटिक्स से जुड़ते हैं तो लेबर पार्टी से जुड़ते हैं और इंडिया में इंडियन नेशनल कांग्रेस अर्थात कांग्रेस से। द्वितीय अब क्या होता है आगे 15 नंबर पॉइंट में कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान Anand worked as a broadcaster and script writer in the film division of the BBC in London during the World War Second. अर्थात द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बीबीसी लंदन के साथ ब्रॉडकास्टर तथा स्क्रिप्ट राइटर का कार्य भी करते हैं। और इसके बाद 1946 में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद Mulk Raj Anand भारत लौटे और मुंबई में रहने लग जाते हैं, मुंबई में रहना शुरू कर देते हैं। अर्थात ही return to India after the world war second in 1946 and settled in Bombay. The same year he founded the fine arts magazines Marg. फिर ध्यान दीजिएगा, फिर रिपीट करता हूं, मार्ग, इसको अंडरलाइन। देखो कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको आपको नोटेड करना है, अर्थात कॉपी पेन कलम निकाल लीजिए, नोट्स धीरे धीरे करके बनाते चलिएगा। जैसे एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा तुरंत पढ़ना शुरू करोगे, तुरंत नोट्स बनाओगे, मुश्किल होगा, ठीक है, क्योंकि गलती अगर हमसे हो गई तो उस गलती का पछतावा कई दिनों तक होता है, ध्यान रखना। एक बार वैकेंसी अगर हाथ से निकल जाती है किसी भी तरीके से तो वो वैकेंसी हमको हमेशा दुख देती रहती है, अर्थात हम कई दिनों तक उस वैकेंसी के बारे में सोचते हैं। बड़ा वैल्यूबल टाइम है हम लोगों का कि इसी समय है अब वैकेंसी को हर हालत में क्लियर करना ही है, डेट मीन्स लेना ही लेना है, क्योंकि अपॉर्चुनिटी बार-बार हम लोगों को मिलने वाली नहीं है, ध्यान रखना।
इन अब क्या हुआ तो ये चीज समझ गए। इन 1950 ही मैरिड ओके शिरीन वजीफदार। हमने क्या 1948 में इनका तलाक हो गया था, जो कि मुंबई की एक्ट्रेस थी, उनसे इनका तलाक हो जाता है। तब ये 1950 में मुंबई की एक बहुत ही क्लासिकल डांसर होती हैं जिनका नाम होता है शिरीन वजीफदार, ओके, उनसे ये शादी कर लेते हैं। कब? 1950 में। नेक्स्ट, इसके बाद ही spend the next several years in 1940 to 1966 teaching at various universities. During the 1960 he served as Tagore professor of literature and fine art at the University of Punjab. इस पॉइंट को जरा ध्यान से समझिएगा, यानी कि क्या हुआ कि उन्होंने, थोड़ा सा मैं पीछे से रिपीट भी कर देता हूं कुछ, आ, 1946 में क्या घटना घटित हुई कि इसी वर्ष 1946 में मार्ग नामक पत्रिका की स्थापना की किसने, फाउंडेड की किसने मार्ग नामक, Mulk Raj Anand ने। इसके बाद क्या हुआ, 1950 में इन्होंने शिरीन वजीफदार जो कि एक क्लासिकल डांसर थी मुंबई की, उनसे शादी की। और फिर क्या हुआ, आगे इन्होंने अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में, यानी कि 1948 से लेकर के 1966 तक का समय विभिन्न विश्वविद्यालयों में बिताते हैं, विभिन्न यूनिवर्सिटीज में जा जा कर के शिक्षण कार्य करते हैं, टीचिंग्स करते हैं, ओके, बिताते हैं। और 1960 के दशक में Mulk Raj Anand university of Punjab में टैगोर प्रोफेसर के पद पर कार्य भी करते हैं। किसके? टैगोर प्रोफेसर के पद पर भी कार्य करते हैं। कहाँ? यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में। फिर आगे अगर हम बात करते हैं, he served as the fine art chairman at Lalit Kala Akademi from 1965 to 1970. He also became the president of Lokayatan Trust, Trust in 1970. और 1965 से 1970 के बीच ललित कला अकादमी के चेयरमैन रहते हैं। 1965 से 70 के बीच ललित कला अकादमी के चेयरमैन रहते हैं तथा 1970 में लोकायता ट्रस्ट, लोकायत ट्रस्ट के अध्यक्ष बन जाते हैं। Anand का उपन्यास दी प्राइवेट लाइफ, अगला बात करेंगे यानी कि Anand का उपन्यास the private life of an Indian princess 1953 इनका एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल था, ध्यान रखना इस बात को। ओके, ये वाला पॉइंट इन हिज 1953 यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में जो नॉवेल था the private life of an Indian prince was more autobiographical in nature. Okay, तो यही चीज हम समझा रहे हैं अच्छे से, जरा समझिएगा इसमें मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको। 1950 में, सॉरी 1953 में आनंद का उपन्यास the private life of an Indian princess इनका एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल था। 1950 में आनंद एक सात भागों वाली आत्मकथा लिखने का मन बताते हैं जिसका शीर्षक सेवन एजेज ऑफ मैन होता है। यानी कि 1950 Anand embarked on a project to write a seven part autobiography entitled, जिसका शीर्षक रखते हैं seven ages of man, beginning in 1951 with seven summers. Okay, one part morning face 1968, okay, one Hindi Sahitya Akademi award 1971। Okay, Narayan could complete only 4 parts. जरा इसी पॉइंट को बहुत अच्छे, 20 नंबर पॉइंट को बहुत अच्छे से समझना है। क्या करते हैं कि इसकी शुरुआत 1951 में सेवन समर से होती है। सबसे पहले क्या करा, 1950 में आनंद ने 7 भागों वाली एक आत्मकथा लिखने का मन बनाया जिसका शीर्षक सेवन एजेज ऑफ मैन रखा। इसके बाद 1951 में वो सेवन समर से इसकी शुरुआत भी करते हैं और जिसका एक भाग द morning face 1968 होता है, जिसके लिए उनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी दिया जाता है डियर। ओके, 1967 में ऐसे ही अब आगे बढ़ते हैं तो फिर क्या होता है नेक्स्ट डियर कि he was honoured with the Padma Bhushan, India's third highest civilian award in 1967 for his vast contribution in the field of literature and education. My dear students, इस पॉइंट को आपको बहुत अच्छे से ध्यानी बनाए रखना है कि क्या हुआ इसमें। इस पॉइंट में 1967 में Mulk Raj Anand को साहित्यिक तथा शिक्षा में विशेष योगदान के लिए Padma Bhushan पुरस्कार से नवाजा गया, जो भारत का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड होता है। ओके, 18 सितंबर 2004 को बात करें तो आगे देखो 2000 he was fine, uh, sorry dear, यहाँ पर he was fine art chairman at Lalit Kala Akademi. मैंने क्या बताया, इनको ललित कला अकादमी का चेयरमैन वो घोषित किया जाता है नेशनल एकेडमी ऑफ आर्ट्स, कब, 1965 से 70 के बीच। इन 1970 that means in 1970 he became president of Lokayata trust, और वो लोका 1970 में, आ, लोकायतन ट्रस्ट के प्रेसिडेंट अध्यक्ष भी रहते हैं।
For creating a community and culture centre okay in the village of Hauz Khas New Delhi. और इसके बाद इस महान हस्ती का, इस सबके चहेते ओके बहुत ही प्यारे इंडियन राइटर, बहुत ही फेमस, जिन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ लिख करके छोड़ गए, बहुत कुछ दे करके गए, इनका जन्म हमने बताया, सॉरी मृत्यु जो है, he died of pneumonia in Pune on 18 September 2004 at the age of 98। 18 सितंबर 2004 को 98 वर्ष की अवस्था में निमोनिया से इनकी मृत्यु हो जाती है और ये महान दीपक इस दुनिया का, इस दुनिया से चला जाता है, अर्थात बुझ जाता है। इनके कुछ नॉवेल थे जो कि बहुत फेमस थे डियर। Untouchable 1935, Coolie 1936 में आया, Two Leaves and a Bud 1937 में, दी ब्लेज उन्नीस सौ उनतालीस में, अक्रॉस दी ब्लैक वाटर 1900, ये ट्रायोलॉजी थी इनकी, the blaze, across the black waters और दी स्वॉर्ड ऑफ द सिकल उन्नीस सौ उनतालीस, ये डियर 1940 होगा by mistake, across the black water 1940 और स्वॉर्ड एंड द सिकल 1942, द बिग हार्ट 1945, the lost child 1934, seven summers a memoir है इनका, एक स्मृति एक नॉवेल है 1951 में, the private life of an Indian prince और दूसरा the old woman and the cow 1960। ये वाला नॉवेल इनका बहुत फेमस नॉवेल है, ध्यान रखना, the old woman and the cow. इससे pgt में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम लेकर आएंगे इनके कुछ pgt में पूछे हुए क्वेश्चंस की सीरीज को, और दी रोड 1961 में। तो दोस्तों इनकी कुछ ऑटोबायोग्राफीज भी होती हैं, जैसे सेवन समर्स 7 भागों में होती है, 1951 में लिखना शुरू करते हैं। इसके बाद morning face 1938, won the Sahitya Akademi award, best literature award in India, okay, morning face के लिए दिया गया, और ये भी पॉइंट इनके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है गाइस। तो एग्जाम पॉइंट को एकदम क्विक रिवीजन करते रहिएगा, अभी से अपने एग्जाम के लिए तैयारी करिए और धीरे-धीरे करके नोट्स बनाते रहिएगा, क्योंकि जब आप धीरे-धीरे किसी भी काम को करना लगातार शुरू कर दोगे, और अभी तो वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है, पूरा दिन कोई काम तो होता नहीं है, तो बस बैठ करके पढ़ाई करो, बैठ करके इनको देखो, समझो, क्योंकि इससे ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ हम सभी को कभी नहीं मिलने वाली है। क्योंकि इसके बाद जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होता है, हम लोगों की ज़िंदगी जो है रोज़मर्रा की ज़िंदगी दौड़ दौड़ने भागने में चली जाती है, और फिर हम लोग इतना बेहतर और इतनी शिद्दत के साथ, इतनी लगन के साथ पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है डियर कि अभी हमारे पास मौका भी है, चांस भी है पढ़ने का, ओके, तो इसीलिए लगे रहो लगातार। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, ओके।